नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार आप सभी का हमारे YouTube channel first sight education पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आए हैं कि जब आप हरियाणा Gram Sachiv patwari और Canal patwari का एग्जाम देंगे और फिर सिलेक्शन के बाद प्रेफरेंस डालेंगे और उसमें अगर आप as a canal patwari select करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कैनाल पटवारी का प्रमोशन कहाँ तक हो सकता है, आप कितने बड़े अधिकारी बन सकते हैं। तो आज इन सभी के बारे में बात करेंगे कि आप Gram Sachiv चूज करें या फिर Canal patwari या फिर आप Land record patwari, ये तो हम नेक्स्ट क्लास के अंदर बात करेंगे, लेकिन एज ए Canal patwari के ऊपर आज पूरी चर्चा करेंगे कि किन किन पोस्ट के थ्रू आपको निकलना है। ठीक है भाई, शुरुआत करें भी आज की क्लास की और इसके साथ में इसकी सैलरी के बारे में भी बात करेंगे कि सैलरी कहाँ पर अच्छी है, तो सभी के बारे में बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। आज पढ़ाई से थोड़ा हटकर है, लेकिन अगर पढ़ाई की बात करें, अगर आप 16, 17 और 18 दिसंबर के Gram Sachiv patwari और Canal patwari के कॉमन एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो अगर आप उसका स्पेशल सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल की playlist में जाएं, वहां पर आपको हरियाणा Gram Sachiv के लिए पंचायती राज की 280 धाराएं हिंदी में पूरे डिटेल तरीके से पढ़ाई गई हैं। भूमि रिकॉर्ड हरियाणा के अंदर जो भी टर्म यूज होती है Land record patwari से रिलेटेड सब कुछ वहां पे पढ़ाया गया है और Canal patwari जो कि सिंचाई से रिलेटेड वो भी कंप्लीट कराया गया है। अगर पोस्ट रिलेटेड अगर 15 से 16 क्वेश्चन आते हैं तो इससे बाहर बहुत कम उम्मीद है कि वो आएंगे भाई। ठीक है भाई, तो वही और इसके साथ में अगर आप कंप्लीट स्पेशल सब्जेक्ट के नोट्स चाहते हैं तो नीचे एक पट्टी चल रही होगी तो उसके ऊपर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मात्र आपकी थोड़ी सी पेमेंट है, 70 रुपए की पेमेंट है, आपको कंप्लीट सिलेबस स्पेशल सब्जेक्ट का सिलेबस मिल जाएगा। शुरुआत करें भाई आज की क्लास की, तो भाई बात करते हैं कि अगर आप Canal patwari की पोस्ट को चूज करते हैं, Canal patwari की पोस्ट को चूज करते हैं तो सबसे पहले तो आप बनेंगे भी Canal patwari. फिर बात आती है कि Canal patwari का काम क्या होता है भाई। देखिए भाई, इसको Nahri patwari बोलते हैं। तो नहरों से भाई जिस भी रकबे की यानी कि जिस भी खेत के क्षेत्रफल की सिंचाई होती है तो Canal patwari का काम होता है कि नहर के साथ कितना एरिया है कि जिसके अंदर सिंचाई हो सकती है और कितने एरिया के अंदर सिंचाई हुई। यानी कि एक तो है कि भाई एरिया बहुत ज्यादा है लेकिन पानी कम आया, भाई पानी कम आया तो भाई कम सिंचाई हुई, तो कितने एरिया के अंदर सिंचाई हुई और कितने एरिया के अंदर सिंचाई हो सकती थी भाई। तो इन सब के ऊपर मौके के ऊपर जाकर उसको नोट करना किसका काम होता है, Canal patwari का काम होता है। ठीक है भाई, Canal patwari लग गए। अब Canal patwari लगे हुए भाई 3-4 साल हो गए। अब मन में ये भी विचार आएगा कि भाई और कोई भी प्रमोशन भी होना चाहिए भाई। तो प्रमोशन की जो प्रक्रिया है जो 2019 के अकॉर्डिंग हम बता रहे हैं वही अभी चल रहा है। 2019 के अकॉर्डिंग जो प्रमोशन की प्रक्रिया है वो 5 साल बाद स्टार्ट हो रही है भाई।
अगर आप पाँच साल canal patwari के तौर पे काम करते हैं तो आपका एक प्रमोशन होगा, जो कि कहां पर होगा भाई, असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क में होगा भाई। पाँच साल ये मिनिमम है, इसमें आपको छः भी लग सकते हैं, सात भी लग सकते हैं, वो डिपार्टमेंट के ऊपर डिपेंड करता है भाई, आपका कितना अच्छा रिकॉर्ड है इन सब के ऊपर भी मैटर करता है, सीनियरिटी बेसिस के ऊपर भी मैटर करता है, ठीक है। तो क्या होगा, पाँच साल बाद आप असिस्टेंट एआरसी लग जाएंगे भाई। अब एआरसी एआरसी लगने के बाद आप क्या लग सकते हैं, ए, तीन साल एआरसी में काम करेंगे, तीन साल कम से कम एआरसी में काम करने के बाद आप आरसी लग सकते हैं, यानी कि रिवेन्यू क्लर्क आप लग लग सकते हैं। रिवेन्यू क्लर्क में आपका प्रमोशन हो जाएगा। इसके साथ में ये भी बात करेंगे कि इनकी ट्रेनिंग के अंदर क्या होगा भाई, कौन से टेस्ट होंगे और क्या इनकी डायरेक्ट भर्तियां हो सकती हैं, क्या हम प्रमोशन के थ्रू जाएं या फिर डायरेक्ट भी भर्ती हो जाएं, इन सब के बारे में भी बात करेंगे। रिवेन्यू क्लर्क लगने के बाद दो साल के एक्सपीरियंस के बाद दो साल के एक्सपीरियंस के बाद असेसमेंट क्लर्क, असेसमेंट मतलब आकलन करने वाला, आकलन मूल्यांकन करने वाला, यानी कि जो क्लर्क है वो लग जाएंगे आप, असिस्ट असेसमेंट क्लर्क लग जाएंगे भाई, ठीक है। असिस्ट असेसमेंट क्लर्क के एक साल बाद आप हेड रिवेन्यू क्लर्क लग सकते हैं। क्या लग सकते हैं, एचआरसी। एचआरसी की पोस्ट पे आप भर्ती हो जाते हैं और फिर लास्ट में जो है हेड रिवेन्यू क्लर्क से आप जिलेदार की पोस्ट पर भर्ती हो सकते हैं। कौन सी पोस्ट के ऊपर भाई, जिलेदार की भर्ती के ऊपर। कुछ नाम सुना हुआ है जिलेदार भाई, तो जिलेदार क्या है कि भाई canal patwari में जो सबसे बड़ा अधिकारी, यानी कि जो canal patwari से जो ज्यादा से ज्यादा आदमी क्या बन सकता है भाई, तो बन सकता है जिलेदार। जिलेदार से ऊपर canal patwari लग के आप कभी नहीं बन सकते। पहली बात तो canal patwari से जो सबसे बड़े अधिकारी आप लग सकते हैं वो क्या लग सकते हैं, वो जिलेदार लग सकते हैं भाई, ठीक है, क्लियर है। तो पता चल गया होगा कि भाई canal patwari का सफर कहां तक है, जिलेदार तक canal patwari का सफर खत्म हो जाता है, ठीक है भाई। तो जिलेदार बनना है तो भाई canal patwari सिलेक्ट करो, और इसके अलावा Gram Sachiv सैलरी को देख के भी और फिर अलग अलग पोस्ट को देख के अलग अलग आपको डिसाइड करना होगा, उन पोस्ट के बारे में भी बाद में बताएंगे, ठीक है भाई। अब भाई बात आती है कि देखिए भाई, अगर आप छोटी सी उम्र में canal patwari लग जाते हैं तो तो ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। ग्रेजुएशन मांगी हुई है भाई canal patwari में, ग्रेजुएशन होनी चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ में हिंदी और इंग्लिश का एक्सपीरियंस होना चाहिए, कंप्यूटर की थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए, यही तो canal patwari की क्वालिफिकेशन है। लेकिन canal patwari से ये जिलेदार आते आते भाई बहुत उम्र हो जाती है, लास्ट में यही बन सकते हैं। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि डायरेक्ट जिलेदार भर्ती हो जाए भाई, या ऐसा नहीं हो सकता कि भाई असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क भर्ती हो जाए या फिर revenue clerk direct post government निकाल दे, क्या ऐसा नहीं हो सकता? तो भाई हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। देखिए कैसे हो सकता है।
देखिए इसमें जो डायरेक्ट भर्तियां हैं, देखिए डायरेक्ट भर्ती किसकी नहीं हो सकती, डायरेक्ट भर्ती रिवेन्यू क्लर्क की नहीं है भाई, डायरेक्ट भर्ती है रिवेन्यू क्लर्क की नहीं है, और डायरेक्ट भर्ती किसकी है भाई, असेसमेंट क्लर्क की भी नहीं है। ये तीनों क्या है, डायरेक्ट भर्ती नहीं है भाई। ये जो तीनों भर्तियां केवल केवल प्रमोशन के थ्रू होती हैं भाई, प्रमोशन के थ्रू ये भर्तियां हो जाएंगी। इसके अलावा डायरेक्ट भर्ती कौन सी हो सकती है, एक तो canal patwari की डायरेक्ट भर्ती है सौ परसेंट भाई, कोई प्रमोशन नहीं होता भाई इसके अंदर, इससे नीचे कोई ऐसी पोस्ट नहीं है कि canal patwari बन जाए आदमी, ऐसा नहीं है। लेकिन असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क में होता है भाई, असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क में होता है। इसके अंदर क्या होता है कि जो पिचहत्तर प्रतिशत ये जो असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क बनते हैं पिचहत्तर प्रतिशत ये तो प्रमोशन के थ्रू बनते हैं भाई, यानी कि canal patwari से जो असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क जो बनते हैं वो पिचहत्तर प्रतिशत बनते हैं, जितनी ये पोस्ट होती है उनसे। पच्चीस प्रतिशत है डायरेक्ट भर्तियां होती हैं भाई, एआरसी की भर्तियां डायरेक्ट निकलती हैं, यानी कि आप डायरेक्ट एआरसी का एग्जाम क्लियर करके अपने ये छह से सात साल बचा सकते हैं। अगर छह से सात साल बच गए तो फिर क्या होगा, आप जिलेदार तक पहुंच सकते हैं। canal patwari में जरूरी नहीं है कि तीस साल के तीस साल की उम्र में आप भर्ती होते हैं तो जिलेदार तक नहीं पहुंच पाएंगे भाई, मुश्किल है, तीस साल के बाद मुश्किल हो जाएगा क्योंकि बहुत टाइम लग जाता है इसे। लेकिन यहां पर भर्ती होके एक है कि आप जिलेदार बन सकते हैं। तो वही असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क की डायरेक्ट जो टोटल पोस्ट होती है उनकी 25 परसेंट जो पोस्ट है वो डायरेक्ट टेस्ट से होती है भाई, डायरेक्ट टेस्ट देना होता है आपको डायरेक्ट, जिस तरीके से आप canal patwari का एग्जाम है ऐसे भाई। उसके बाद क्या जिलेदार की पोस्ट भाई, तो जिलेदार की जितनी भी पोस्ट होती है उसकी 50 प्रतिशत तो प्रमोशन से भरी जाती है भाई, 50 प्रतिशत तो यहां से व्यक्ति आता है भाई, और 50 प्रतिशत डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होती है भाई, डायरेक्ट भर्ती होती है, डायरेक्ट टेस्ट होता है भाई, ठीक है। hssc करवाता है भाई इसकी भी भर्ती। जिलेदार की भर्ती अभी निकली हुई थी, अभी एग्जाम नहीं हुआ है, जिलेदार का एग्जाम भी होगा भाई अभी, कब कब होगा भाई, फरवरी तक सभी एग्जाम हो जाएंगे, कोऑपरेटिव सोसाइटी हो चाहे इंस्पेक्टर हो, सब इंस्पेक्टर हो, महिला सुपरवाइजर हो, सब एग्जाम कब तक, फरवरी माह तक कंप्लीट, 2022 तक कंप्लीट हो जाएंगे। तो जिलेदार का भी एग्जाम होगा अभी वहां पे। तो 50 प्रतिशत यानी कि डायरेक्ट क्या होंगी, भर्तियां होंगी, जो पोस्ट निकली हुई हैं डायरेक्ट जिलेदार बन जाएंगे वो पोस्ट देके, ठीक है, क्लियर है भाई। तो सफर कहां से कहां तक है, canal patwari से लेकर जिलेदार तक का सफर है। अब बात आती है कि canal patwari, एक छोटी सी बात और कर लेते हैं कि अगर आप canal patwari के भर्ती होते हैं तो ट्रेनिंग है भाई, कितने महीने की ट्रेनिंग है? जैसे ही आपका सिलेक्शन होता है आपकी छह महीने की ट्रेनिंग होती है। किसके सुपरविजन में होती है? जिलेदार के सुपरविजन में canal patwari की ट्रेनिंग होती है। canal patwari की छह महीने की ट्रेनिंग में canal patwari चार महीने तो किसी canal patwari के अंडर में काम करता है, किसी canal patwari के अंडर में काम करता है, ठीक है भाई। और इसके अलावा दो महीने किसके अंडर में काम करता है, एआरसी यानी कि असिस्टेंट रेवेन्यू क्लर्क। यानी कि जो canal patwari की जो आपकी ट्रेनिंग है वो छह महीने की होती है, चार महीने canal patwari के अंडर में ट्रेनिंग होती है और दो महीने एआरसी के अंडर में होती है। इसके बाद canal patwari का डिपार्टमेंटल टेस्ट होता है। देखिए भाई ये टेस्ट क्लियर करना कोई वो नहीं है, उसके बाद और टेस्ट भी क्लियर करने हैं इसमें। इसके बाद डिपार्टमेंटल भाई टेस्ट होगा, डिपार्टमेंटल टेस्ट आपको पास करना होगा। उसके बाद कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट ट्रेनिंग में में होगा, वो भी आपको पास करना पड़ेगा, तभी आप क्या इनकी canal patwari के उसके ऊपर भर्ती हो सकते हैं। दो साल का आपका प्रोबेशन पीरियड रहता है। छह महीने की ट्रेनिंग में आपको डिपार्टमेंटल टेस्ट भी डिपार्टमेंटल टेस्ट भी करने होंगे ट्रेनिंग के बाद या फिर साथ में लेंगे, वो आपको जरूर क्लियर करने हैं, ठीक है। अगर आप पहली बार में नहीं कर पाते कोई बात नहीं, दो चांस और देंगे। दो बार नहीं कर पाते तो भाई एक मर्सी चांस और दिया जाएगा, चार मौके दिए जाएंगे। चार मौकों के बाद अगर टेस्ट क्लियर नहीं हुआ तो टर्मिनेटेड, टर्मिनेशन लेटर मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद भाई असिस्टेंट रिवेन्यू क्लर्क, इसकी कितनी है भाई, इसकी कितनी ट्रेनिंग होती है, इसकी भी छह महीने की होती है। चार महीने canal patwari के अंडर में, दो महीने एआरसी के अंडर में। फिर डिपार्टमेंटल टेस्ट होगा, फिर चार चांस दिए जाएंगे, अपना टेस्ट डिपार्टमेंटल टेस्ट करना है, सिलेबस दिया मिलेगा भाई। इसके बाद अगर जिलेदार भर्ती होते हैं तो जिलेदार में क्या होगा, जिलेदार में भी छह महीने की ट्रेनिंग होगी। किसके अंडर में, डिप्टी कलेक्टर के अंडर में। डिप्टी कलेक्टर के अंडर में छह महीने की उसकी ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग के बाद डिपार्टमेंटल टेस्ट होगा, डिपार्टमेंटल टेस्ट के बाद कंप्यूटर का प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा और उसके वो क्लियर करने के बाद ही जिलेदार बनेगा। चार चांस इसको दिए जाएंगे, चार चांस में हो जाएगा तो ठीक है, वरना फिर टर्मिनेशन लेटर मिल जाएगा। और इसके अलावा सैलरी वही मिलती रहेगी जो मिलती है, बस वो टेस्ट आपको हर तीन महीने के बाद क्लियर करने हैं, ठीक है भाई। क्लियर है आज canal patwari के प्रमोशन। अब सैलरी लास्ट में भाई, सैलरी सुन लो भाई, सैलरी क्या है भाई, देखिए इसका उन्नीस नौ सौ का है, उन्नीस नौ सौ से लेकर तिरसठ हजार चार सौ का कुछ होगा भाई, तिरसठ हजार चार सौ का है। यानी कि canal patwari के सौ दो सौ रुपए की कोई बात नहीं है। एवरेज सैलरी पच्चीस हजार रुपए होती है। एवरेज सैलरी कितनी है, पच्चीस हजार रुपए की सैलरी है भाई। Gram Sachiv की पूछे तो भी पच्चीस हजार है, और Land record patwari की सैलरी तीस से इकतीस हजार रुपए है, तीस से इकतीस हजार रुपए उसकी सैलरी थोड़ी ज्यादा है। इसकी एवरेज सैलरी पच्चीस हजार मान सकते हैं। वैसे कैलकुलेशन जो करना है आप कर लेना भाई, ठीक है भाई। इसके बाद जिलेदार की जो है पैंतीस हजार चार सौ इसका बेसिक होता है, पैंतीस हजार चार सौ इसका क्या होता है, बेसिक होता है। यानी कि ये चालीस पैंतालीस हजार रुपए की जॉब है अगर आप अभी जो जिलेदार का एग्जाम होगा उसको क्लियर कर देते हैं तो भाई, ठीक है भाई। तो क्लियर है भाई, पचास हजार तक भी आपको यहाँ पर पैसे मिल सकते हैं, ठीक है, जिलेदार में। तो यही आपको आज बतानी थी। अगर सेलेक्ट करें तो बहुत सोच समझ कर सेलेक्ट, अभी तो एग्जाम होगा, एग्जाम के बाद फिर से बताएंगे किस प्रकार सेलेक्ट करना है। तो जो भी दोस्त अगर पढ़ना चाहते हैं इस Canal patwari के स्पेशल सब्जेक्ट का या फिर तीनों का कॉमन ही करना होगा पोस्ट रिलेटेड, तो पोस्ट रिलेटेड हमारे चैनल के ऊपर क्लासेज भी अवेलेबल हैं, नोट्स भी अवेलेबल है। नीचे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, मात्र सत्तर रुपए की पेमेंट के ऊपर स्पेशल सब्जेक्ट मिल जाएगा, जिसमें हरियाणा पंचायती राज की दो सौ अस्सी धाराएं, पंचायती राज कंप्लीट, आर्टिकल दो सौ तिरतालीस, भूमि रिकॉर्ड की हर टर्म और सिंचाई से रिलेटेड कंप्लीट डाटा मिलेगा। कॉन्टैक्ट नंबर नीचे मिल जाएगा। जो भी दोस्त नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसके साथ में अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें अगर video अच्छी लगे तो। चलो भाई, नेक्स्ट क्लास में कुछ और कॉमन एग्जाम से रिलेटेड कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर आते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।